किसी ने सच ही कहा है, जो बीत गया उसके बारे में सोचने से वो बीता हुआ समय वापस नहीं आएगा। यही सच को मानते हुए अपने आने वाले कल को बेहतर बनाने के बारे में सोचना और अपने समय का सदुपयोग करना, इसी में समझदारी है। कई बार सफलता के लिए मन बहुत मेहनत करते हैं और मंजिल आते आते भी फिर वो हाथ नहीं आती और मन मुताबिक सफलता नहीं मिलती। <laughs> तो ऐसे में बस यही विश्वास रखनी चाहिए, ऊपर वाले ने हमारे लिए कुछ और सोच के रखा है। उनके सोच और उनके समझ को हम नहीं समझ पा रहे हैं। हाँ, देर होगी लेकिन समझ में ज़रूर आएगी। यही विश्वास हमेशा प्रभु पर बनाए रखना चाहिए कि जो यहाँ तक लेकर आए हैं वही आगे भी लेकर जाएंगे, हमारा हाथ कभी नहीं छोड़ेंगे। चलिए इसी विश्वास के साथ आज की वीडियो शुरू करते हैं। Hello hello friends, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे, चकाचक होंगे। तो सुबह का काम सारा निपटाने के बाद अब स्नान करते हैं। स्नान करने के बाद पूजा पाठ करते हैं और उसके बाद फिर आप सबसे मिलते हैं। तो सर्दी तो है ही और साथ ही साथ आज बादल भी छाया हुआ है, तो ऐसे में कुछ गर्मा गर्म नाश्ता अगर मिल जाए तो क्या बात है।
तो वैसा ही कुछ नाश्ता हम बनाने जा रहे हैं। तो क्या बनाने जा रहे हैं आप लोग के साथ शेयर करेंगे। चावल की रोटी बिल्कुल कागज की तरह पतली और इतना ज़्यादा सॉफ्ट कि आप लोग खुद ही हैरान रह जाओगे कि चावल का भी इतना अच्छा रोटी बनता है। वही रोटी आज हम बनाएंगे और चावल का रोटी के साथ रसदार सब्जी। तो सब्जी का तो खैर नहीं, लेकिन हाँ रोटी आप लोग को दिखाएंगे कि कैसे हम चावल का रोटी बनाते हैं। और हरा धनिया का फ्लेवर उसमें डालेंगे, उसी का आज रोटी बनाएंगे। वैसे नॉर्मल प्लेन हम बहुत बार बना चुके हैं, तो आज हम हरा धनिया वाला ट्राई करेंगे, देखते हैं उसमें कैसा बनता है और कितना सक्सेस उसमें होते हैं। आप लोग भी देखिए। चलिए।
हाँ तो फ्रेंड्स, चावल की रोटी जब बनाते हैं ना तो खुले बर्तन में उसको चावल के आटा को चाड़ना चाहिए। ये होता अगर मुंह खुला हुआ बर्तन है तो उसमें अच्छे से गूँथते हैं, अच्छे से वो गर्म पानी के साथ चढ़ाता है। अगर इसे इसमें थोड़ा सा भी अगर गड़बड़ हो गया तो फिर ये फिर नहीं बनेगा। तो ये हम भगोना <laughs> जिसमें ले लिए ना, जिसमें आटा गूँथते हैं ना, वही ले लिए, उसी को चढ़ा दिए चूल्हे पे। उसमें डाले तीन ग्लास पानी, उसके बाद उसमें डाल दिए थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा देसी घी। ये घी डालने से ना क्या फ़ायदा होता है ये भी बताएंगे आप लोग को। और उसके बाद हरा धनिया काट के रखे थे, तो इस बार हम हरा धनिया का फ्लेवर डालेंगे, आप लोग पहले ही भी बताएं।
क्योंकि ना देखते हैं बना के, क्योंकि ना एक बार जब हम बनाए थे हरा धनिया का तो वैसे हम कभी नहीं बनाया है, वैसे प्लेन वाला हमेशा बनाते हैं। और इसकी रेसिपी पिछले साल भी हम शेयर किए थे, लेकिन उतना डिटेल्स में नहीं शेयर किए थे, तो इस बार सोचे चलो डिटेल्स में करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हरा धनिया पानी पूरा उबल रहा है। उबलते हुए पानी में अब हम फ्लेम को लो कर देंगे। अभी तो हाई करके उबाल लिए। उसके बाद यहाँ पे चावल का आटा निकाल के रख लिए थे पहले से ही। उसके बाद इसमें चावल का आटा डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा। तो ये आटा जो है मिल का पिसाया हुआ है, घर में इसको नहीं पीसे है। ये बारीक एकदम महीन वाला जो है ना वो रहेगा, मोटा दरदरा रहेगा तो फिर उसकी रोटी अच्छी नहीं बनेगी, पतली नहीं बनेगी, मोटी मोटी रोटी सी बनेगी। अब इसको इसमें आटा डालेंगे पानी में धीरे धीरे और धीरे धीरे डालते जाएँगे और इसको चलाते रहेंगे, मतलब इसको रोकेंगे नहीं, नहीं तो फिर इसमें लम्स हो जाएँगे। अगर एक बार गुठली हो गया तो फिर परेशान हो जाओगे, गुठली फोड़ते फोड़ते फिर रोटी अच्छी नहीं बनेगी, फिर बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत बहुत ज़्यादा लगेगा। तो कम मेहनत में इसी तरह है कि थोड़ा थोड़ा आटा डालिए पानी में और उसको मिलाते रहिए। यहाँ पे हम गैस ऑफ कर दिए थे। उसके बाद इसको अच्छे से पहले, अभी तो बहुत गर्म है, हाथ से छू नहीं सकते इतना गर्म है, तो बस इसको अभी ऐसे करछी से ही कर रहे थे और इसको अच्छे से पानी में ये पूरा मिल जाए उसके बाद इसको करते हैं आगे।
जब ये पानी में अच्छे से मिल जाएगा तो इसको हम रखेंगे थोड़ी देर ढक के रेस्ट के लिए, ताकि इस अच्छे से ये फिर। और यहाँ पे देखिए आप लोग को दिखा रहे हैं ये देसी जुगाड़, मतलब ये कारपेंटर जी लोग हैं ना, अपना एक्स्ट्रा एफर्ट लगाए हैं, इसमें माइका चिपकाए हैं, तो वो थोड़ा सा कसर इसमें रह गया था, तो इसमें जितना भी भारी से भारी सामान है वो रख देते हैं और इसको चिपकने के लिए छोड़ देते हैं इसी तरह तकरीबन 24 घंटा ये इसी तरह रात भर रहेगा, आज पूरे दिन रहेगा और हो सकता है तो शाम तक ये लोग निकालें, नहीं तो फिर ये रात भर भी ऐसे ही रहेगा।
तो ये सब तो हो गया इंडियन देसी जुगाड़। तो चलिए अब देखते हैं अपना आटा का हाल समाचार देख लेते हैं कि रखे थे इसको ना, तो बस हो गया था, तकरीबन तीन से चार मिनट हो गए थे और हल्का ठंडा हुआ है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है। और गर्म ही आटा में इसको ऐसे ऐसे करके मसलना है, बहुत ज़्यादा मसलना है, मतलब थोड़ा टाइम लगा के इसको मसलना है, ताकि अगर इसमें थोड़ा बहुत लम्स अगर बन भी गए हैं वो भी फूट जाए। और पानी में हम घी डाले थे ना, तो उसका यही फ़ायदा हुआ कि अभी जब ये इसको मसलते हैं तो इसमें थोड़ा सा आटा में चिकना चिकनापन हो जाता है, अच्छा से ये मसला जाता है, मतलब गुथा जाता है अच्छे से।
और हाँ, एक बात और है, गूँथते समय भी इसमें पानी की ज़रूरत पड़ता है, तो उस समय भी गर्म पानी का ही यूज़ करना है। और गर्म पानी का यूज़ करने से ये गर्म पानी में गुथाता है, जिसके कारण ये सुपाच्य भी बहुत होता है।
और उसके बाद हम यहाँ सब्ज़ी चढ़ाए थे, आलू गोभी की सब्ज़ी बना रहे हैं, वो ग्रेवी वाली सब्ज़ी। इस रोटी में ग्रेवी वाली सब्ज़ी ही अच्छी लगती है, दूध भी अच्छी लगती है। हाँ फ्रेंड्स, गेहूँ में थोड़ा सा ग्लूटोन होता है तो इससे ना कि जिसको ग्लूटन से एलर्जी है उसके लिए ये रोटी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत तो इसमें लगता है, थोड़ा ज़्यादा टाइम भी लगता है, लेकिन हाँ बहुत अच्छे से अगर ये इसको ना गूँथने का ही इसमें ये है कि अगर सावधानी से अच्छे से गूँथे तो फिर इसकी रोटी अच्छी बनेगी, फटेगी नहीं। और बेलने में भी जब इसको बेलते हैं तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगा बेलने में। हाँ गूँथते समय थोड़ा मेहनत कर देना है, बस यही है। और इसका जो लोई बनेगा एकदम चिकना, गुलाब जामुन का जो लोई होता है चिकना चिकना, क्रैक नहीं उसमें आता, बस वही वैसा ही बनेगा, ज़रा भी इसमें क्रैक नहीं होना चाहिए। और ये देखिए हम नीचे ही स्लैब पे ही साफ़ करके अच्छे से इसी को यहीं पे बेलना शुरू किए, क्योंकि इसकी रोटी जब बनती है ना तो बड़ी बड़ी सी ही रोटी अच्छी लगती है, क्योंकि सफ़ेद सफ़ेद बड़ी बड़ी रोटी जब देखते हैं ना तो बड़ा मज़ा आता है देखने में भी और खाने में भी। और ये देखिए अपने आप रोटी घूम रही है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा स्लैब में। तो उसके बाद यहाँ हम पतली पतली सी रोटी, सॉफ्ट सॉफ्ट सी रोटी बेल लिए और तावा अच्छे से गर्म कर लिए। तावा नॉर्मल तवा रहेगा जो कि हम डेली रोटी बनाते हैं, और तवे पे ही इसको फुला दें। हालांकि ये तवे से हटा के डायरेक्ट गैस पे भी फुला सकते थे, लेकिन हम तवे पे ही फुला लेते हैं ऐसे ऐसे करके कपड़ा से। तो आज हम रोटी यहीं पे बना रहे हैं, लकड़ी वाले चूल्हे पे नहीं बना रहे हैं। हालांकि ये लकड़ी वाले चूल्हे पे भी बनता है, पिछले बार बनाए थे। और हाँ, जितनी बार रोटी बनाते हैं उतनी बार तवा को भी साफ़ करना होता है, क्योंकि ये परथन जो है ये तवा पे बहुत ज़्यादा गिरता है, क्योंकि इसमें ना इस वाले रोटी में परथन थोड़ा ज़्यादा लगाना होता है बेलने के लिए, क्योंकि ये चिपके ना इसीलिए। और यहाँ पे देखिए मेरी सारी रोटियाँ फूली थी, एक रोटी ऐसा नहीं था जो नहीं फूला था, सारा का सारा फूला था फर्स्ट से लेके लास्ट तक। तो चलिए अब इसी तरह फुली फुली सी चावल की सॉफ्ट मुलायम रोटी बना लेते हैं, कागज़ से भी पतली <laughs> रोटी। बहुत अच्छा, जितना अच्छा ये देखने में लगता है उतना ही अच्छा ये बेलने में भी लगता है, बनाने में भी लगता है, थोड़ा टाइम लगता है और खाने में तो खैर बहुत ही मज़ा आता है। और इसकी तो फुल गारंटी है, जो दो रोटी खाते हैं वो पक्का डबल खाएंगे चार, जो चार खाते हैं वो पक्का आठ खाएंगे, क्योंकि ये रोटी ना खाते जाओ खाते जाओ पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। और गिनती से तो आप खा ही नहीं पाओगे कि कितना खा चुके हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और ये सीज़न जो है ना, अभी हल्का बारिश भी होने वाली है, अब शायद पता नहीं रात तक हो जाए या फिर शाम तक भी हो जाए।
लेकिन अभी हो नहीं रही है। लेकिन ऐसे मौसम में ना यही सब मन करता है खाने का। फिर थोड़ा अगर गर्मी स्टार्ट होगा तो फिर चावल का रोटी नहीं खा सकते, इसीलिए अभी बनाते हैं। तो इस सीज़न में दो बार मेरा बन चुका है, एक बार प्लेन बनाए थे, एक बार ये धनिया पत्ता वाला बनाया है। तो यहाँ पे मेरी सारी रोटियाँ बन गई, सारी रोटियाँ बहुत ही सॉफ्ट और फुली फुली सी बनी है। और लास्ट में सारा परथन को समेट के पिछला डालेंगे, पिछला मतलब जो पीछे कुत्ते के लिए डालते हैं वो भी डालेंगे। तो अभी तो नहीं, लेकिन ये रोटी बनाने के बाद ही डालेंगे। तो रोटी तो खैर कोई भी बनाते हैं, गेहूँ का बनाए, चावल का बनाए, बाजरे का बनाए, मक्के का बनाए, पिछला ज़रूर डालते हैं, पीछे वाली एक रोटी बस वो डालें। उसके बाद यहाँ पे देखिए निमी का पापा का टिफ़िन हम पैक करते हैं। तो निमी के पापा वाला में तो थोड़ा थोड़ा सा हम घी लगाए थे, लेकिन अपने वाले में क्या लगाएंगे ये भी देखिएगा। और ये देखिए रोटी का बिल्कुल रुमाल की तरह मुड़ जा रहा है, बिल्कुल टूट नहीं रहा, ना ही क्रैक है, ना ही कहीं से टूटा हुआ है, इतना ज़्यादा सॉफ्ट रोटी। और अपने वाले में हम लगाएंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। अगर सरसों का तेल लगाते हैं ना तो घी से भी ज़्यादा मज़ा आता है उसको खाने में। लेकिन लगाना इसको कैसे है, थोड़ा गर्म करके, कच्चा सरसों का तेल नहीं लगा सकते, नहीं तो फिर सरसों का स्मेल आएगा, खाने में रोटी अच्छी नहीं लगेगी। सरसों का तेल ले लिए थे प्लेट में, थोड़ा सा इसको हम गर्म किए। रोटी तो बन गई, खैर सब्ज़ी अभी नहीं हुई है। और तब तक तेल हम ले जाके चलिए रोटी में लगा लेते हैं। तो गर्मा गर्म तेल है, थोड़ा सावधानी से इसको लगाना भी पड़ता है और थोड़ा ये भी करना पड़ता है, नहीं तो हाथ में अगर गिरा तो फिर हो जाएगा सीताराम। तो बस यहाँ पे चम्मच से हम थोड़ा थोड़ा सा गर्मा गर्म तेल लगाएं, रोटी और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है सरसों का गरम गरम तेल लगाने से। खैर गांव देहात के लोग जो हैं वो जानते हैं, वो बनाते भी हैं, खाते भी हैं। और हम लोग खैर गांव देहात से अटैच हैं तो फिर <laughs> हम लोग भी बनाते हैं, हर साल बनाते हैं। जाड़े में तो खैर हो जाता है तीन से चार बार, लेकिन इस साल मेरा दो ही बार हो पाया है। और ये रोटी ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ तो अच्छी लगती है, दूध के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। अगर दूध में गुड़ डाल के खा रहे हैं तो उसके साथ भी बहुत ही अच्छी लगती है। जो मीठा जिनको पसंद है वो दूध के साथ ही भी खाते हैं। तो चलिए यहाँ पे मेरा नाश्ता बन गया था और अब वीडियो भी एंड करते हैं। टाटा बाय बाय कहने का टाइम हो गया, फिर आप सबसे कल मिलते हैं।